नवश्कार दर्शको इटानगर नियूस में आप सभी का स्वागत है दर्शको आज हमारे साथ मौजूद है हमारे स्पेशल महमान जो की सोचल मीडिया संसेशन है और हमारी 2023 की मिस निशी आइडल है चले उनसे मिलवाते हैं वो है मुरन जुली चले उनसे जानते हैं उनके बारे में और उनकी जो कहानी है जब वो निशी आइडल नहीं थी उससे पहले वो कैसी थी हलो चुली कैसी हो I'm doing good, hello तो सबसे पहले ये बताएं कि आपके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं और अचानक से आप आई उसके बाद डिरेक्ली आपने निशी आइडल का खताब विज जीता तो आप सबसे पहले ये बताएं कि स्कूलिंग, कॉलेज, कहां से हो Actually मैं आप Okay, हाँ मैं इस बात को बिल्कुल एगरी करती हूँ कि जादा तर लग मुझे यहां नहीं जानते कि मैं जादा तर बहार ही रही हूँ और स्कूलिंग जो मैंने यहां 12 तक अरुनाचल में ही किया है तो पहले मैं किमीन में थी बच्पन में But I wasn't going to like school that time very tiny तो उसकी बाद मेरे डाद को जोब लगा यहां पे तो उसकी वज़े से I started going to other places जहाँ में अपने schooling करी सब अरुनाचल में किया But after 12 I went to Tehradun And in Tehradun में BA and plus some other courses Christian literature that I've studied उसकी बाद में ने बैंगलोर में किया Bangalore में में बैंगलोर Conservatory वहां से crash courses किया in music उसकी बाद में उसकी बाद में I'm like still going on for my higher studies So schooling college तो आपने बहर से किया है So उसकी बाद मेरा second question तो यह होगा कि आपका जो निशिया आइडिल बनने का जो सफर था जो auditions आपने दिये है क्योंकि हम भी वहां पर थे As a Prune हमने भी वहां पर auditions देखे थे कि बहुत सारे लोग थे महां पर बहुत सारे आए हुए थे कंडिस्टेंस तो वहाला सफर कैसा था मेरा अगर कहूं तो मेरा जर्नी जो जास स्टार्ट हुआ है From a very scratch very humble beginning जो मैंने किम किमिन का कोई में किया था So it was a very good opportunity for me जो मैंने कभी यहां पर इतना किया था जो स्कूलिंग में बैंड के साथ में उस समय जब GNR, Metalika जब चलते थे थे समय हमने बहुत jamming किया है लेकिन अगर आर्टिस्ट थी पर परफॉर्मर रसे कभी नहीं किया था कहीं प्रोग्राम में या गीग्स तो एक उपरशनिटी जब मुझे मिला मैं बहार रहती थी लेकिन मैं जब आई वेकेशन के लिए तो किमिन का कोई में एक प्रोग्राम चल रहा था किमिन का कोई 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 तालेंट करके तो सीजन वान बहुत न्यू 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 बहुत किया तो तो में बहुत कि कीज थी थी और मिए ठीकेशन में डिसी परशनिटी खुल सकता है तो भी मोढळशन रखरें न्यू रहां आपको कि कौई रखरेंटी गरेंगने तो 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 मैं पाज़व में बहुत पॉपरशनिटीटिग उन्से ने में बहाई ग तो जब पार्टिसिपिक किया, I got to, you know, experience a lot of things, कि अच्छा, competition में एक्राइरिया होता है, जो हमको पूर्फिल करने है, विदिन अवरी लिमिटेड देज और विक्स, तो ऐसे करके, I won, ऐसे करके, I, there were like very talented बच्चा वहाँ पे, good dancers, it was a talent hunt, तो वहाँ पे, sab category का बच्चे लोगे हैं, जिसको dance करना है, acting करना है, और इसके वार कोई, bitboxing करना है, तो I'm like, I was the one who was singing. तो ऐसे करके, and then they, they judged very fairly, and then that was the first beginning of my journey, उन लोगों ने एंकरेश किया, कि I should go forward for Nishi Idol, and, uh, ऐसे करके, I went through an audition for my sir, ने नावमतसर sir, helped me a lot to, you know, like, encourage me, कि करो, करो, so, I was a little skeptical as well, क्योंकि language barrier हो सकता है, तो कुछ हो सकता है, I didn't know, क्या होने वाला है, क्या क्राइटिरिया आने वाला है, but then I went through an audition in Nishi Idol. इस language criteria से जो यादा है, मुझे पता चला था, कि आपको थोड़ा language का problem हो रहा था जब निशी आइडिल में, क्योंकि वो निशी आइडिल है, इस तो बी लाइश्टिक जो बोथ इम्पोर्टन दिया गया है, ना, तो इसमे क्या मुश्किले है? Um, मुझे, like, जब मैं बगर ये बोल रही हुई हूँ, मुझे शरम भी हा रही है कि, I am not fluent in my own language, my own mother tongue. The problem is because my dad and mom used to travel a lot, and we used to be alone with our caretaker, which is our maid, so she was from Assam. So we would speak Nassamese in Hindi, and that was all like broken. तुनिशी तो बोथ दूर की बात है कि, like, you know, we didn't speak initially at all. Grandmother's parents से भी हम लोग दूर रहते थे, वोलो काओ में रहते थे, we were like in the capital. So that is also one of the factors, कि we couldn't learn fluently, although we understand, तो देरे देरे करके, grandparents के साथ रहें, we then learned a little bit of Nishi, तोड़ा सा, और कहना सुनना, music भी हम लोग इना सुनता नही था, we were so influenced with western music, तो ये निशी आइडल में हम बोल सकते हैं, कि अभी हम निशी आइडल को लिए, at least perfectly हम उसमझ में आता है, and I try to speak a lot, या अभी तो बहुत साथा. तो मेरा अगला कोशिन ये रहेगा, Julie, कि निशी आइडल तो आप बन गए, सब कुछ हो गया, आपने थोड़ा बहुत language भी सीख लिया, importance भी पता चल गया, तो उसके बाद जिस तरह से अभी आप sensation बन गई हो, वाइरल हुआ है आपका video, जो कि आपने एक donation drive में शायद गाया था, impromptu था वो जो भी था, और जो English, जो आपका language था, और जिस तरह से आपने गाया था, बहुत सारे, not only Arunachal प्देश, पूरे Northeast में शायद, बहुत जादा जगों में हमने देखाई कि आपका video viral हुआ था, तो पब्लिक response कैसा था? The response especially जो अपना लोगों से मिला है, जो Northeast, you're saying from Arunachal, positive जो था, that was like 99% and there are only one person who are like the trawlers. किस तरह का trawling मतलब? So, अगर trawling का बात करें तो like, अपने स्टेट में तो नहीं होगा? अपने स्टेट में तो नहीं होगा? था, like I'm very sorry to say. अपने स्टेट में? Yes, yes, like जैसे, when I started my journey in Ishii Adil, or कुछ भी चीज के लिए, I'm always a very camera shy person. और अपरन आने केले, मुझे बहुत साथा, like I'm very shy, even to speak like this. But, you know, and when I saw the comments, like people think, कि नहीं हाँ, आपने ताम नहीं मिलता हम, we don't go through, you know, comments. We go through the comments and we want to see like how people are responding. And that motivates us. तो कुछ कुछ सतेमेंट्स are like very, you know, demotivating, body shame, you know. किस तर ऐसे क्या हुआ है? Like people are commenting, कि इतना मुटा है, भारती सिंग, अरुणाचली भारती सिंग, and you know, like things like that. अपको लगते कि अरुणाचली लोगी थे है? Yes, definitely. उनका नाम, you know, there are some users, जो अपना नाम को, कुछ भी रख लेते है, कि we can't identify most of them, कि if they are from Arunachal or from outside. But, उनके language से पता लगते है, कि of course they are Arunachalis. So, they comment like this, and you know, it doesn't matter a lot, but also it matters in some ways, कि you know, like, आगे जाना के, और केमरा में के लिए शरम लगते है, और कुछ ऐसा, like I've encountered such news channel as well, जो मेरा नाम को, एक, you know, Slim करके प्रेशन किया है, which is again a body shaming. Okay. And Miss Slim, July, like not even Julie, July ase करके. So, I was really hurt personally, I don't want to you know, like disclose anything about this, but then yes, I saw it and I was really sad to see, even people like this, I think they should really change their mind and perspective of looking how people are, you know, like, I think talent, कोई जादा हमनों प्रमोर्ट करना चाहिए or respect जादा करना चाहिए not body shaming others, or you know, like demotivating them in any area, you know. इसे पहले, जब आप निश्याइड नहीं बनी थी, आप जाके लोग पहचानने रगे आपको, इसे पहले, आप क्या करती थी, मतलब, after college, कुछ कर रही थी, music सिखा अपने? हाँ, yeah, as I told ki, मैं बैंगलोर में, बैंगलोर में, courses कर रही थी, हुहाँ पे, बैंगलोर चंसरबटरी से, तो I did some craft courses as well, Western Vocals में, तो उसके बाद, I started working in schools, as a music teacher, in Chantigar, and then in Gurgaon, for, so it's been like five and six years, I worked with the students, kids, so yeah, तो निश्याजल बनने के बाद, आपको लोगों का प्यार मिला, response मिला, trolls भी हुए, कोई बात नहीं, क्योंकि trolls होना भी आजकल, you know, publicity stunts कहते है, उसके बाद, जो अब निश्याजल बनने के बाद, क्योंकि आप पहले music instructor थी, उसके बाद, आगे बढ़ने का कुछ benefits मिला है, privileges मिला है कि निश्याजल बनने के बाद, हाँ, अब मुझे ये आगे और करना है, या फिर लोगों का, क्योंकि responsibility आपके कंदों पर है, निश्याजल बनने के बाद, तो आगे बढ़ने का कुछ benefits मिला है आपको, definitely, definitely, जैसे निश्याजल का title मिलने के बाद में, मेरा status थोरा अलग हो चुका है, I'm not a normal person, अभी आभी यहाँ, नाचल में especially, अभी market में जाओ, कही बीड में जाओ, people, half of the population knows me now, that okay, she won it. And many people think that she deserved it, यह चीज जो है मुझे मतलब की और आगे एंकरेज किया है कि I should go forward और कुछ पारिसिपेशन करना है कुछ अगर अपरचिनी ते मिला है जा है वो नाशनल लेवल हो इंटर्टाशनल लेवल हो उस चीज को हमको और आगे बढ़ने के लिए उनका प्यार से उनका जो आगे बढ़ने के लिए उनका प्यार से उनका जो एंकरेज में जो मिला है and I think I should definitely go forward for it अब अब आप अउडिशन देने जाओगी निशी पर इन आइडल पर I really wanted to this year लेकिन I think in my heart के although मैंने निशी आदल जीता है but I think I still need some preparation to be in that level मैं मानती हूं कि I'm like जो भी किया है मैं अपने तलेंट से किया है and I'm जो वेस्टन में मुझे I'm like educated I'm trained in western vocals not in hindustani vocals and अगर इंडिशन में है तो they focus on hindustani music so I think I'll take a year to learn to be a little be prepared at least to go to Indian Idol जैसे कि music में ही आपने आगे बढ़ने का सोचा है और बहुत सारे ऐसे यंग्स भी होते है यंग्स्टर्स और हम लोग तो बुड़े हो चुके है तो इस तरह के लोगों को भी देखा और जो बहुत सारे लोग ऐसे भी मतलब अपना सबना खतम ही करती है उन्होंने एज होने के बाद यह क्वेस्टन के लिए यही एक रीजन था जो हमको बाहर जाना पड़ा है क्योंकि यहाँ प्रिविलेजिस कब होने के वाज़ से और लोगों का इंट्रेस्ट इंट्रेस्ट बहुत है लेकिन जगा नहीं है सिखने का एक इंस्टिशन नहीं है इसले हम लोग कुछ भी एक र connection की एकडिमी कली हो इंट्रेस्ट जो भी है यहाँ पर बहुत कम को एंट्रेस्ट यहाँ पर बहुत कम लोगों करने देते हैं अभी तक नहीं है। अभी तक नहीं है। अभी बच्पन से ही, मैं जाती थी मॉम दाद के साथ में, वी उस्ट गो विलेज वहां पे गाउं में जाके, ममें, दाद, वो लोग, हम लोग बनता वहां पे मुजिक सिखाते थे बच्चों को, असाम में हो गया, और झाल दागान से भी आताम आपर two-पाउं में तो नहीं हो टोड़ की आधितार बच्पनर को जाता है हमया क्यों सिखे बच्पना ऊंदिया है। उन्तिया पता है कि वोड़ को ग्यर oncology, वो BATA-ामें जाने के you Katherine… आटें एंथने फ्से planted कि तो यह समस्तित भी ता निए अन्ट प्रेश्ट नहीं इन्ट पाऊ था साहित निए निए वोग गटब शुम्ने से थाह सोच्छा नेहा कि लिए लिए्यार प्रेश्ट्टर को जो पला कि लोगात्व कि आप एंशी तो तो लास्ली मेरा कोश्यन यह रहेगा जो अभी जो यंग्स्टर्स है उन लोगों को मुजिक के सिवा और क्या क्या करना चाहिए और क्या क्या नहीं करना चाहिए आपकी तरफ से क्या मैसेच रहेगा? मुजिक में और मुजिक और मुजिक के लावर भी there are many factors in life that you can excel in बस अपना आपको निकालो वहां से अभी तो अरनाचल में बहुत जड़ा opportunities आगया, reality shows आगया लोग उसको भी बहुत ट्रॉलिं करता है लेकिन I think it's very good कि आप जाके participate करो be it any you know reality shows these roadies of you know Arnachal Hills are coming up and Papumpari has got talent and I don't know so many things are coming up and I think यहां पे exposure मिल रहा है तो grab it कि नही तो हमें बहार ही जाना परेगा but you don't have to go out abhi, यहां पे जो आपको मिल रहा है तो there are trollers who will you know pull you down but उनको आप और सोचो कि उनके वज़े से I'm going to get more famous more people are going to recognize me yes exactly people are going to recognize me they're gonna respect me so अपना जो talent है हम लोग हमेशा बोते है जो भी like you know speakers they say you don't be ashamed of yourself जाहे आप जो भी shape में हो जाहे आप you know like you are very introvert or you know you want to be staying at home alone you just come out of the house and show what you got तो दर्शको यह तो थी sensational जो social media में viral हो चुकी हमारी Miss Nishri Idol Murang Juli I hope कि आप सभी को यह एपिसोड हमारा पसंदाया होगा और बने रहे इतानगर News के साथ